नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपकी चैनल Pharmacy Point में। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो फार्मेसी फील्ड को लेके जिस तरह बड़े-बड़े फैसले हाई कोर्ट और सरकार के द्वारा लिए जा रहे हैं, ये बहुत ही अच्छा कदम है। और अभी आपको पता है कि फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने फार्मेसी प्रोफेशन का जो लेवल है उसको सुधारने के लिए एग्जिट एग्जामिनेशन को लागू कर दिया है। तो ये बहुत बड़ा फैसला है। इसके अलावा बहुत सारे जो State Pharmacy Council हैं वहाँ भी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का जो सिस्टम है उसको शुरू किया गया है, क्योंकि पहले रजिस्ट्रेशन में बहुत ही ज़्यादा भ्रष्टाचार होता था और अभी जो State Pharmacy Council है उनके इलेक्शन भी ऑनलाइन करवाए जाएंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो बिहार State Pharmacy Council है यहाँ पर State Pharmacy Council का ऑनलाइन इलेक्शन होने वाला है। इस समय उत्तर प्रदेश Pharmacy Council का ऑफलाइन इलेक्शन चल रहा है। इसमें क्या होता है कि जो भी रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं उनके एड्रेस पे, उनके होम एड्रेस पे बैलेट पेपर को भेजा जाता है। लेकिन इसके अंदर भी बहुत ही ज़्यादा करप्शन होता है, किसको बैलेट पेपर मिलना है किसको नहीं मिलना है। उसके बाद टाइम पे बैलेट पेपर वहाँ पे पहुँच भी नहीं पाता है। इसलिए इसलिए ऐसे लोग जो ज़्यादा यहाँ पे षड्यंत्र करते हैं, साजिश करते हैं, वो State Pharmacy Council के इलेक्शन जीत जाते हैं और वहाँ पे कब्जा करते हैं और भ्रष्टाचार करते रहते हैं। लेकिन अभी बिहार State Pharmacy Council में ऑनलाइन इलेक्शन होने वाला है और जो भी रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं वो ऑनलाइन ही वोटिंग कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पे दिया गया दिनांक 25/8/2022 और यहाँ पे लिखा गया है कि निर्वाची पदाधिकारी Bihar State Pharmacy Council Patna Bihar की अध्यक्षता में परिषद के आम निर्वाचन 2022 के निमित्त सहायक निर्वाची पदाधिकारी। तो यहाँ पे सारी चीज़ें दी गई हैं। तो देखिए इसमें लिखा गया है कि बैठक में सर्वप्रथम निर्वाची पदाधिकारी Bihar State Pharmacy Council Patna Bihar द्वारा उपस्थित सभी सदस्यों का स्वागत करते हुए इस बैठक के उद्देश्यों व परिषद चुनाव के महत्व के बारे में अवगत कराया गया। तो देखिए यहाँ पे माननीय उच्च न्यायालय ने जो है वो ऑर्डर किया है कि बिहार State Pharmacy Council के इलेक्शन ऑनलाइन करवाए जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं परिषद का चुनाव ऑनलाइन कराने का निर्णय लिया गया, तथापि भविष्य हेतु ऑनलाइन चुनाव कराने का भी विकल्प खुला रखा गया। तो देखिए बिहार State Pharmacy Council में अब की बार ऑनलाइन इलेक्शन होंगे और आगे भी ऑनलाइन इलेक्शन होंगे, ऐसा जो आदेश है उसको पटना हाई कोर्ट ने दिया, जैसे कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और इसके लिए नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर को एजेंसी बनाया गया एनआईसी, और ये एक संस्था है जो कि सभी जो भी सरकारी वेबसाइट है इनको ये डिज़ाइन करती है और उनको चलाती है एनआईसी। आपको जिस भी वेबसाइट में लिखा मिल जाए N I C dot G O V dot in, आप समझिए कि उस वेबसाइट को एनआईसी यानी कि नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ने उस वेबसाइट को डेवलप किया हुआ है। तो बिहार State Pharmacy Council देश का पहला ऐसा State Pharmacy Council होने जा रहा है जहां पे कि ऑनलाइन इलेक्शन करवाया जाएगा और आप यहां पे ओटीपी के माध्यम से या फिर आपको वहाँ पे ऐसा सिस्टम दिया जाएगा जहाँ पे कि आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर से लॉगिन कर सकेंगे और तुरंत वोटिंग कर सकेंगे। तो ये बहुत ही ज़्यादा ट्रांसपेरेंट सिस्टम होने जा रहा है।
और ऐसा ही सिस्टम सभी State Pharmacy Council को लागू करना चाहिए कि जो भी रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं वो अपना ऑनलाइन नॉमिनेशन भी उसको फाइल कर सके और जो भी उनको कैंडिडेट पसंद हैं वो उनके पक्ष में ऑनलाइन वोटिंग भी कर सकें। तो देखिए, आने वाले समय में हो सकता है कि जो आपका जो आपका यूपी Pharmacy Council है यहाँ भी ऑनलाइन वोटिंग करवाया जाएगा, क्योंकि फार्मेसी में बहुत सारी चीज़ें इस समय बड़े फैसले लिए जा रहे हैं। इससे कि जो फार्मेसी का फील्ड है इसको बेहतर किया जा सके और जो अच्छे लोग हैं वो State Pharmacy Council में बैठ सकें और वहाँ से करप्शन भी ख़त्म हो सके। तो दोस्तों, ये एक बड़ी अपडेट है कि बिहार State Pharmacy Council में ऑनलाइन इलेक्शन होने जा रहा है। तो आपको ये वीडियो कैसे लगी, आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ में जो भी आपके विचार हैं, कमेंट हैं, आइडिया हैं, उनको कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। आपका ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।